हेलो दोस्तो हमारे चैनल मुई स्वार यू में आपका सौगत है और आज हम हाली में डिजनी प्लस आउस्टार पर रिलीज वी वेब सिरीज दे ग्रेड इंडे मर्डर का एक्सप्लेशन करने जा रहे हैं जिसमें टोटल नव एपिसोड है और मैं इसे तीन तीन के एपिसोड में टोटल तीन वीडियो में एक्सप्लेइन करूंगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एपिसोड वन विक्की राए एपिसोड की सुरुवाद में हम नई दिल्ली सहर को देखते हैं जहां एक चेक्पॉइंट पर एक पुलिस वाला कार में लिफ लेता है और वो अ सबनम सक्सेयना चाहती है कि उस एस बार फिल मैनूल अवाड मिल जाए जिसके लिए वो कुछ भी करने को तयार है और विक्की उस नाइजीरियन ऑफिसर को खुश करने के लिए उसको सबनम की फोडो दिखाता है और बोलता है कि क्या तुम इसके साथ राज बिताना करक्ति है पर विक्की उसको जबदस्तिung कीच करक कमरेले वापिस लाने के कोशिच करता है जहांसे हमनम इसको कूधने की धंकी दैती है ज्सकी भी कूधने का भोलकर उसको लाजमार का चला जाता मूझ टिए और नशियर्ट में डोलता हूँ देखते हैं फिर फो दोनों की की लड़की अब मर चुकी है विक्की अपने ड्राइवर को उन लाशों को ठिकाने लगाने के लिए बोलता है इसके बाद सीन प्रेजेंट डेपर शिफ्ट हो जाता है जहां पुलीस को पकड़ ले जाती है क्योंकि वह का जिसमें वह दो लाशे मेली थी वह विक्की के नाम पर रजिस्टर थी विक्की के एरेश्टोंने के बाद मीडिया में आख की तरह फैलने लगती है क्योंकि विक्की सी बिजिसमें नहीं था बलकि 36 को अब 3 साल हुजाते हैं और हम अंदमान के आइलेंड को देख पाते हैं जहां पर कुछ आजिवासी पार्टी कर रहा होते ह वहां को एक शहरी आजमी बैठा होता है जो उनका डांस और गाना खतम होता है तब वो शहरी आदमी आजिवासी के मंदिर से एक मूर्ती चुरा लेता है और सुबह उनको पता जलता है कि उनकी मूर्ती चोरी हो चुकी है अब हम सीधा एक नीज चैनल के स्टूडियो में प चुकी के पिता जगनाथ को दिल्ली के सीम से बात करते हुँ देखते हैं जहां मिनिस्टर कमिस्टर को एविडेंस बदलने के लिए बोलता है ताकि विकी को छोड़ा जा सके अब विकी के पिता उसके से जुड़ सभी पुलिस वालों और इसकी बाद एविडेंस में हेरा पर रिट कर देती है और वहां बाबा हर बड़ी में भाग जाता है वहीं हम देखते हैं कि वो चुराई हुई मूर्ती बाबा के आस्रम में ही थी जो कि फिर से कोई चुरा लेता है और विकी अपने घर पहुचता है और हमें पतलता है कि विकी की बहन रीतू उसे बिल्कु को काट देती है जिसको विकी अपने बाड़ी गाड़ प्रजवी को कॉल करता है और सब्लम की बहन के सोटा से अक्सिडेंट कराने के लिए बोलता है इससे कि सब्लम इंटर्वी में ना पहुच पाए इसके बाद हम पार्टी के प्लैनिक देखते हैं जहां हम फिर से उस को बिलाया था और उसके साथ मार पीट की इसके बाद हम पार्टी के रात का सीन देखते हैं जहां सभी बड़े बड़े नेता और अभी नेता पार्टी में आते हैं वहां एक चैचा दिखा जाते हैं जिनका नाम मुहन कुमार है और उनको गांधी बाबा के नाम से भी बड़े वहां शम्नम भी आती है अब जैसा कि एक्ट्रेस लोग करते हैं हमिःसा चर्चा में रहे ले के लिए वो सुबा तो इंटर्वियू में विक्की के बारे में बहला पूलती है और रात में उसी पार्टी में पोहच जाती है वहां विक्की और सम्नम को बात करते हू एपिशोड 2 जगनाथ राय एपिशोड 2 की शुरुवाद में हम्मद परदेश 1992 में पहुच जाते हैं यह वो समय था जब विक्की के पिता जगनाथ राजनीती में आने की सोच रहे थे वो अपने दोस्ट बोरा से कहते हैं कि हम राजनीती में आएंगे और नया परदेश चा जोरू हुआ था जहा जगनाथ 36 का हो मिनिस्टर था और उसका दोस्ट बोराज चीम मिनिस्टर था पर विक्की के के कारण तोनों में दूर्या बढ़ने लगती हैं फिर हम 2021 में पहुच जाते हैं जार विक्की कड़ के सब ख़तम हो चुका है की जगनाथ सीम से मिलने जाता वो अपने सिस्टेंड को आउडर देता है कि वो सभी बड़े बिजिनसमेन की साथ एक मीटिंग दिक्स करें अब इधर सीम उन बिजिनसमेन गो रेट की धमकी दे कर चुप करा देता है जगनाथ काफी कुछ करता है पर उसके हाद में कुछ भी नहीं लगता है जगनाथ को ए यहाँ वाब बोलता है कि शरी नश्वर है और आत्मा आमर है तुम बस आत्मा को शरी से मुक्त कर रहा हो यानि कि किसी अपने को मानने से तुमें किसी भी तरह का पाप नहीं लगेगा इसके बाद हम बार में जनलिस्ट को देखते हैं जो की डेट के लिए आया था यहाँ वो खुद को Software Engineer बोलकर एक लड़की से इंटर्डूस कराता है यहाँ पर हमें पतलता है कि वो लड़की किसी Data Monitoring Company में काम करती है जहां वो कुछ लोगों के Calls और Messages को सुनती भी है और वो जनलिस्ट उस लड़की को बहला फुदला कर कहता है मुझे भी कुछ लोगों की Calls को सुनना है और इसमें तुम मेरी मदद कर दो और रड़की यहां कर देती है खैर यहां से सीन सीफ्ट होता है और पार्टी के चार्ज दिन पहले के सीन को देखते है जिहां प्रत्वी शब्नम की बहन का Accident करने के लिए जाता है पर उस लड़की को देखकर प्रत्वी का मन दे यहां पर हमें पतलता है कि प्रषवी जगंणात से जादा विक्की का बफ़तार है जिए कि वो तुनंति विक्की को कॉल करता है और उसको सारी बात बता पस होता है तब ही स्रिस्ट प्रशेट में शिप्ट होता है, मौनलब की पार्टी वाली रात में जहां विक्की के उप गोरी लगा चुकी है और अहां पॉलिस भी आ गई है पॉलिस बाहर जाने वार सभी लोग की तलाशी लेती है जहां उन्हें दो लोग के पास गन मिलती है और पुलिस उन दोनों को पकड़ लेती है इसके बाद जगनाद दिल्ली के C.M. से बात करता है जो की सारी बाद वो जनरलिस्ट सुन लेता है इसके आद वो C.M. से पसनली मिल जाते हैं और वो विदान सवाय निकल जाते हैं जहां बाहर तो वो रोने का नाटा करता है और अंदर C.M. को पॉइंट करते हुए अपने बेटे के मड़र में C.B. जाच की मांग करता है फिर हम दिल्ली के C.M. को देख पाते हैं जहां उन्हों C.B. आजब को मिलने के लिए बुलाया था देखा कि दो बच्चियों का रेप और मडर किया गया है और उसने विक्की राय को किसी और कहां तो मरवा दिया उसने जगनाथ विक्की का अंदर में सस्कार करता है और दूसरी तरफ हम आफिसे सुदा को देख पाते हैं इमस्टिकेशन की शबात उस पार्टी में पकड़े उनी दो ललकों से शुरू होती है सुदा मुना नाम की लड़के से पुस्टाष शुरू करती है और अपने जूनियर ऑफिसर मनजोद को मुना के घर बेजती है जा उस अफिशर को मुन्ना के दोस्त लनन की लाश मिलती है सुधा मुन्ना से पूछती है कि बदा तुने विक की और अपने दोस्त को क्यों मारा मुन्ना बोलता है कि उसने किसी को भी नहीं मारा और वो अपनी कहानी सुनाने लगता है वो बताता है कि हम दोनों समान चोरी किया करते थे और इधर उदर अपने connection से बेड़ दिया करते थे इसके बाद हमें मुन्ना की और स्टोरी दिखाय जाती है और हमें मुन्ना की बेहन चंपी दिखाय जाती है चंपी का चेरा बोपाल गया स्ट्रेजडी में खराब हो गया था और मुन्ना चंपी का आपरेशन कराने के लिए पैसा एकटा कर रहा था और इसके साथ ही वो दुबाई भी जाना जाता था और हमें पतलता है कि चंपी एक शोशल वर्कर है जो कि बच्चों को पढ़ाने का काम करती है तभी एक मॉल में सामान बेचने के दोरान पुरिज ललन को अरेस्ट कर लेती है और मुन्ना घूस देकर ललन को छुड़ा लेता है और वो दो पार्टी करने के लिए धावे पर पहुँच जाते है तभी हम देखते हैं कि कोई आदमी मॉन्ना का पीछा कर रहा है फिर एक शाम वो आदमी मॉन्ना के ठिकाने पर पहुच जाता है और ललन को मार देता है हमें पता दलता है कि वो आदमी के बैक को ढूंड रहा है जिसमें बहुत सारा पैसा है फिर वो आजमी देखता है कि उस बैग में पैसा कम है मुन्ना कहता है कि उसने करीबर बारा लाग रुपया खर्च कर लिया है यह सुनकर वो आजमी मुन्ना को मारने लगता है और मुन्ना उसे रखा देकर भाव से भाग जाता है सुबह होती है और मुन्ना अपना समाल लेकर नए शहर आ जाता है और वहाँ अपनी सेफटी के लिए बंदू खरी लेता है फिर सीन प्रजेट में सिप्ट होता है जहां सुदा को लग रहा था कि वो पैसा विक्की की सुपारी गता पर मुन्ना बताता है कि वो पैसा उसने किसी आजमी के पास से चुराया था इसके बाद हम आफिसे सूरस को दूसरे लड़के को interrogate करते देखते हैं सूरस उस लड़के से पूछता है कि तुम कहां से हो तो लड़का बोलता है कि मैं डमान से हो सूरस पूछता है कि तुम विक्टी घर क्या कर रहे थे तो लड़का अपनी टोटी फुटी हिंदी में जवाब देता है कि वो अपने भगवान इंगिताई की मूर्ती लेने के लिए वहाँ गया था और इसके साथ ही वो बताता है कि वो मुन्ना की बेंच चंपी का दोस्त है तभी वहाँ एक आफिसर आके कुछ फाइल सूरस को देता है सूरस फाइल को देखता है और कहता है कि तुम्हारा नाम तो माइकल बुसारी है और तुम नाजीरिया से हो फिर वो उस लड़के को पीटने लगता है और पूछने लगता है कि बताओ तुम्हारा असली नाम क्या है तो लड़का बोलता है कि उसका नाम मिकती है और हम मिकती के फ्लेस बैग में चले जाते हैं जहां वो चिन्नेई में भड़क रहा होता है और उसे वहीं पर असली माइकल बुसारी मिलता है जो उसकी मदद करने के बहाने उसको फसा देता है असली माइकल पर मड़का केस चल रहा होता है वो एकरती को एक ऐसी जगा भेजता है जहाँ पुलिस मों माइकल समझ कर पकड लेती है माइकल बिहार चे खून करकर भागा होता है और बिहार का एक आफिसर एक साल से उसका पीछा कर रहा होता है एकती जेल में होता है और उसे ले जाने के लिए बिहार का आफिसर आता है और वो कहता है कि यह माईकल बुसारी नहीं है, मैंने उसको देखा है और यह लड़का उसकी तरब बिल्कुल भी नहीं दिखता, लेकिन चिन्ने के पुलिस वाले कहते हैं कि अब तो यही माईकल बुसारी है, और आप इसे ही ले जाओ, वो आफिसे रून पुलिस वालों की बात माल लेता है, और इकती को ट्रेन में बैठा कर अपने साल ले जाने लगता है, और तीसरा एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है